हिमाचल प्रदेश के सोलन जिले से एक बड़ी खबर सामने आई। यहां स्थित परवाणु क्षेत्र में जाबली के नज़दीक हाईवे के नीचे दो गठरियों में शव बरामद किए गए। इन दोनों गठरियों में महिलाओं के शव है। एएसपी सोलन अशोक वर्मा मामले की पुष्टि करते हुए बताते हैं कि सोलन परवाणु में दो महिलाओं के शव गठरी में बांधकर मिले हैं। एसएफएसएल टीम मौके पर पहुंची है। डेड बॉडी पोस्टमार्टम के लिए आईजीएमसी शिमला भेजी जा रही है। पुलिस ने परवाणु थाना में धारा 302 के तहत मामला दर्ज कर लिया है। सबसे पहले मंगलवार शाम कबाड़ियों ने इन गठरियों को देखा। छूकर देखने पर इसमें शव होने का अंदेशा हुआ तो इसकी सूचना रेहड़ी वालों के माध्यम से पंचायत प्रधान को दी गई। करीब डेढ़ घंटा पहले पुलिस को जानकारी मिली। तुरंत ही डीएसपी घटनास्थल की ओर रवाना हुए। पूरी जानकारी आने में वक्त लगेगा। फिलहाल पुलिस ने पूरे इलाके को सील कर दिया है।